सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की भूगोल की पाठ्यपुस्तक, Sansadhan एवं विकास। प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ चार, कृषि। पृष्ठ संख्या 38 से पृष्ठ संख्या सैंतालीस तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ कृषि। पृष्ठ संख्या 38 गुरप्रीत, मधु और टीना एक गाँव से गुजर रहे थे। वहाँ उन लोगों ने एक किसान को खेत की Jutaai करते हुए देखा। किसान ने उन लोगों से कहा कि वह गेहूँ की बुआई करने जा रहा है और Mrida को अधिक उपजाऊ बनाने के लिए अभी खाद डाला है। उसने बच्चों से कहा कि गेहूँ मंडी में अच्छी कीमत पर बिकेगा, जहाँ से उसे आटे में परिवर्तित करके कारखाने में डबल रोटी और बिस्कुट बनाने के लिए ले जाया जाएगा। पौधे से परिष्कृत उत्पाद तक के रूपांतरण में तीन प्रकार की आर्थिक क्रियाएँ सम्मिलित हैं। ये प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्रियाएँ हैं। प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत उन सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है, जिनका संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से है। कृषि, मत्स्यन और संग्रहण इनके अच्छे उदाहरण हैं। द्वितीयक क्रियाएँ इन संसाधनों के प्रसंस्करण से संबंधित हैं। इस्पात विनिर्माण, डबल रोटी पकाना और कपड़ा बुनना इन क्रियाओं के उदाहरण हैं। तृतीयक क्रियाएँ प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र को सेवा कार्यों द्वारा सहयोग प्रदान करती हैं। यातायात, व्यापार, बैंकिंग, बीमा और विज्ञापन तृतीयक क्रियाओं के उदाहरण हैं। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। फसलों, फलों, सब्जियों, फूलों को उगाना और पशुधन पालन इसमें शामिल हैं। विश्व में 50 प्रतिशत लोग कृषि से संबंधित क्रियाओं में संलग्न हैं। भारत की दो तिहाई जनसंख्या अब तक कृषि पर निर्भर है। शब्द उत्पत्ति। Agriculture शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्दों एगर या एग्री, जिसका अर्थ Mrida, और कल्चर, जिसका अर्थ कृषि, करने से हुई है। अनुकूल स्थलाकृति, Mrida और Jalvayu कृषि क्रियाकलाप के लिए अनिवार्य हैं। जिस भूमि पर फसलें उगाई जाती हैं, कृषिगत भूमि कहलाती है। अगले पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव एक दिया गया है, जहाँ पर पूरे विश्व के मानचित्र में कृषिगत भूमि का वितरण दिखाया गया है।
आप मानचित्र में देख सकते हैं कि कृषि क्रियाकलाप विश्व के उन्हीं प्रदेशों में संकेंद्रित हैं जहाँ फसल उगाने के लिए उपयुक्त कारक विद्यमान हैं। पृष्ठ संख्या उनतालीस। क्या आप जानते हैं Agriculture यानी कृषि, Mrida की Jutaai, फसलों को उगाना और पशुपालन का विज्ञान एवं कला है। इसे खेती भी कहते हैं। सेरीकल्चर, रेशम उत्पादन, रेशम के कीटों का वाणिज्यिक पालन, यह कृषक की आय में पूरक हो सकता है। पीसी कल्चर, मत्स्य पालन, विशेष रूप से निर्मित तालाबों और पोखरों में मत्स्य पालन। वीटीकल्चर, द्राक्षा कृषि, अंगूरों की खेती। हॉर्टिकल्चर, उद्यान कृषि, वाणिज्यिक उपयोग के लिए सब्जियों, फूलों और फलों को उगाना। इस प्रकार कल्चर के आगे कई सारे शब्द लगा करके हम उनके अर्थों को समझ सकते हैं, जैसे agriculture, sericulture, pisciculture, viticulture, horticulture. Krishi तंत्र। कृषि या खेती को एक तंत्र के रूप में देखा जा सकता है। इसके महत्वपूर्ण निवेश बीज, उर्वरक, मशीनरी और श्रमिक हैं। Jutaai, बुआई, सिंचाई, निराई और कटाई इसकी कुछ संक्रियाएं हैं। पृष्ठ संख्या 40। इस तंत्र के निर्गतों के अंतर्गत फसल, ऊन, डेयरी और कुक्कुट उत्पाद आते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव दो दिया गया है, जिसमें कृषिगत भूमि की कृषि पद्धति को दिखाया गया है। चित्र में दिखाया गया है कि किस प्रकार से पहले कृषि के लिए निवेश करना पड़ता है। निवेश मशीनरी, बीज और Rasayan इत्यादि का हो सकता है। तत्पश्चात प्रक्रम करना पड़ता है, जिसमें किसान Jutaai, बुआई, छिड़काव इत्यादि करता है। तत्पश्चात तीसरा चरण निर्गत होता है, जिसमें हमें फसल प्राप्त होती है। इसी प्रकार इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव तीन दिया गया है, जिसमें भौतिक एवं मानवीय कृषि निवेश को दिखाया गया है। भौतिक निवेश की बात की जाए तो उसमें सूर्य प्रकाश, तापमान, Varsha, Mrida, ढाल इत्यादि हो सकते हैं। और यदि मानवीय निवेश की बात की जाए तो उसमें Bhandaran, श्रम, मशीनरी, Rasayan इत्यादि आ सकते हैं।
कृषि के प्रकार। विश्व में कृषि विभिन्न तरीकों से की जाती है। भौगोलिक दशाओं, उत्पाद की मांग, श्रम और प्रौद्योगिकी के स्तर के आधार पर कृषि दो मुख्य प्रकारों में वर्गीकृत की जा सकती है। ये हैं निर्वाह कृषि और वाणिज्यिक कृषि। निर्वाह कृषि। इस प्रकार की कृषि कृषक परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए की जाती है। पारंपरिक रूप से कम उपज प्राप्त करने के लिए निम्न स्तरीय प्रौद्योगिकी और पारिवारिक श्रम का उपयोग किया जाता है। निर्वाह कृषि को पुनः गहन निर्वाह कृषि और आदिम निर्वाह कृषि में वर्गीकृत किया जा सकता है। गहन निर्वाह कृषि में किसान एक छोटे भूखंड पर साधारण औजारों और अधिक श्रम से खेती करता है। अधिक धूप वाले दिनों से युक्त Jalvayu और उर्वर Mrida वाले खेत में एक वर्ष में एक से अधिक फसलें उगाई जा सकती हैं। चावल मुख्य फसल होती है। अन्य फसलों में गेहूं, Makka, दलहन और तिलहन शामिल हैं। गहन निर्वाह कृषि दक्षिणी, दक्षिण पूर्वी और पूर्वी एशिया के सघन जनसंख्या वाले मानसूनी प्रदेशों में प्रचलित है। आदिम निर्वाह कृषि। आदिम निर्वाह कृषि में स्थानांतरी कृषि और चलवासी पशुचारण शामिल हैं। रोचक तथ्य। जैविक कृषि। इस प्रकार की कृषि में रासायनिक खादों के स्थान पर जैविक खाद और प्राकृतिक पीड़कनाशी का उपयोग किया जाता है। फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए कोई आनुवांशिक रूपांतरण नहीं किया जाता है। पृष्ठ संख्या इकतालीस। स्थानांतरी कृषि अमेजन बेसिन के सघन वन क्षेत्रों, उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया और उत्तरी पूर्वी भारत के भागों में प्रचलित है। ये भारी Varsha और वनस्पति के तीव्र पुनर्जनन वाले क्षेत्र हैं। वृक्षों को काटकर और जलाकर भूखंड को साफ किया जाता है। तब राख को Mrida में मिलाया जाता है तथा Makka, रतालू, आलू और कसावा जैसी फसलों को उगाया जाता है। भूमि की उर्वरता की समाप्ति के बाद वह भूमि छोड़ दी जाती है और कृषक नए भूखंड पर चला जाता है। स्थानांतरी कृषि को कर्तन एवं दहन कृषि के रूप में भी जाना जाता है। क्या आप जानते हैं, स्थानांतरी कृषि विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न नामों से जानी जाती है? झूमिंग उत्तर पूर्वी भारत में, मिल्पा मैक्सिको में, रोका ब्राजील में, लदांग मलेशिया में।
चलवासी पशुचारण सहारा के अर्धशुष्क और शुष्क प्रदेशों में मध्य एशिया और भारत के कुछ भागों जैसे राजस्थान तथा जम्मू और कश्मीर में प्रचलित है। इस प्रकार की कृषि में पशुचारक अपने पशुओं के साथ चारे और पानी के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर निश्चित मार्गों से घूमते हैं। इस प्रकार की गतिविधि जलवायविक बाधाओं और भूभाग की प्रतिक्रिया स्वरूप उत्पन्न होती है। पशुचारक मुख्यतः भेड़, ऊँट, मवेशी, याक और बकरियाँ पालते हैं। ये पशुचारकों और उनके परिवारों के लिए दूध, मांस, ऊन, खाल और अन्य उत्पाद उपलब्ध कराते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव चार दिया गया है, जिसमें चलवासी पशुचारक अपने ऊंटों के साथ घूमते दिखाई दे रहे हैं। वाणिज्यिक कृषि। वाणिज्यिक कृषि में फसल उत्पादन और पशुपालन बाजार में विक्रय हेतु किया जाता है। इसमें विस्तृत कृष्ट क्षेत्र और अधिक पूंजी का उपयोग किया जाता है। अधिकांश कार्य मशीनों के द्वारा किया जाता है। वाणिज्यिक कृषि में वाणिज्यिक अनाज कृषि, मिश्रित कृषि और Ropan कृषि शामिल हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव पाँच दिया गया है, जिसमें गन्ने की Ropan कृषि का दृश्य दिखाया गया है। वाणिज्यिक अनाज कृषि में फसलें वाणिज्यिक उद्देश्य से उगाई जाती हैं। गेहूँ और Makka सामान्य रूप से उगाई जाने वाली फसलें हैं। उत्तर अमेरिका, यूरोप और एशिया के शीतोष्ण घास के मैदान वाणिज्यिक अनाज कृषि के प्रमुख क्षेत्र हैं। ये क्षेत्र सैकड़ों हेक्टेयर के बड़े फार्मों से युक्त बिरल आबादी वाले हैं। अत्यधिक ठंड वर्धन काल को बाधित करती है और केवल एक ही फसल उगाई जा सकती है। मिश्रित कृषि में भूमि का उपयोग भोजन व चारे की फसलें उगाने और पशुधन पालन के लिए किया जाता है। यह यूरोप, पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, अर्जेंटीना, दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका में प्रचलित है। पृष्ठ संख्या बयालीस। Ropan कृषि वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार है, जहाँ चाय, कहवा, काजू, रबड़, केला अथवा Kapaas की एकल फसल उगाई जाती है।
इसमें वृहत पैमाने पर श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है। उत्पाद का प्रसंस्करण खेतों पर ही या निकट के कारखानों में किया जा सकता है। इस प्रकार इस कृषि में परिवहन जाल के विकास की अनिवार्यता होती है। Ropan कृषि के मुख्य क्षेत्र विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। मलेशिया में रबड़, ब्राजील में कहवा, भारत और श्रीलंका में चाय इसके कुछ उदाहरण हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव छह दिया गया है, जिसमें केले की Ropan कृषि दिखाई गई है। मुख्य फसलें। बढ़ती हुई जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विविध प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। फसलें कृषि आधारित उद्योगों के लिए भी कच्चे माल की आपूर्ति करती हैं। गेहूं, चावल, Makka और बाजरा मुख्य खाद्य फसलें हैं। जूट और Kapaas रेशेदार फसलें हैं। चाय और कहवा मुख्य पेय फसलें हैं। चावल यह विश्व की मुख्य खाद्य फसल है। यह उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय प्रदेशों का मुख्य आहार है। चावल के लिए उच्च तापमान, अधिक आर्द्रता एवं Varsha की आवश्यकता होती है। यह फसल चीकायुक्त जलोढ़ Mrida जिसमें जल रोकने की क्षमता हो, में सर्वोत्तम ढंग से बढ़ती है। चीन चावल उत्पादन में अग्रणी है। इसके बाद क्रमशः भारत, जापान, श्रीलंका और मिस्र हैं। अनुकूल जलवायविक दशाओं जैसे पश्चिमी बंगाल और बांग्लादेश में एक वर्ष में दो से तीन फसलें उगाई जाती हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव सात दिया गया है, जिसमें चावल की कृषि को दर्शाया गया है। गेहूं गेहूं के वर्धन काल में मध्यम तापमान एवं Varsha और सस्य कर्तन अर्थात फसल की कटाई के समय तेज धूप की आवश्यकता होती है। इसका विकास सुअपवाहित दुमट Mrida में सर्वोत्तम ढंग से होता है। गेहूं संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, अर्जेंटीना, रूस, यूक्रेन, ऑस्ट्रेलिया और भारत में विस्तृत रूप से उगाया जाता है। भारत में यह शीत ऋतु में उगाया जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव आठ दिया गया है, जिसमें गेहूं का सस्य कर्तन दिखाया गया है। मिलेट ये मोटे अनाज के रूप में भी जानी जाती हैं और कम उपजाऊ तथा बलुई Mrida में उगाई जा सकती हैं।
ये ऐसी फसल हैं जिसे कम वर्षा और उच्च से मध्यम तापमान तथा पर्याप्त सूर्य प्रकाश की आवश्यकता होती है। ज्वार, बाजरा और रागी भारत में उगाए जाते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव नौ दिया गया है, जिसमें बाजरे की कृषि का दृश्य दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या तैंतालीस। नाइजीरिया, चीन और नाइजर इसके अन्य उत्पादक देश हैं। Makka. इसके लिए मध्यम तापमान, वर्षा और अधिक धूप की आवश्यकता होती है। इसे सुअपवाहित उपजाऊ Mrida की आवश्यकता होती है। Makka उत्तर अमेरिका, ब्राजील, चीन, रूस, कनाडा, भारत और मैक्सिको में उगाई जाती है। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव दस दिया गया है, जिसमें मक्के की कृषि दिखाई गई है। क्या आप जानते हैं मक्के को कौन के नाम से भी जाना जाता है? विश्व में इसकी विभिन्न रंग बिरंगी प्रजातियां पाई जाती हैं। Kapaas. इसकी वृद्धि के लिए उच्च तापमान, 200 से 210 पाला रहित दिन और तेज चमकीली धूप की आवश्यकता होती है। यह काली और जलोढ़ Mrida में सर्वोत्तम उगती है। चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, पाकिस्तान, ब्राजील और मिस्र Kapaas के अग्रणी उत्पादक हैं। यह सूती वस्त्र उद्योग के लिए एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव ग्यारह दिया गया है, जिसमें Kapaas की कृषि का दृश्य दिखाया गया है। Patsan. इसको सुनहरा रेशा के रूप में भी जाना जाता है। यह जलोढ़ Mrida में अच्छे ढंग से विकसित होता है और इसे उच्च तापमान, भारी वर्षा और आर्द्र Jalvayu की आवश्यकता होती है। यह फसल उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उगाई जाती है। भारत और बांग्लादेश Patsan के अग्रणी उत्पादक हैं। कॉफी। इसके लिए गर्म एवं आर्द्र Jalvayu और सुअपवाहित दोमट Mrida की आवश्यकता होती है। इस फसल की वृद्धि के लिए पर्वतीय ढाल अधिक उपयुक्त होती है। ब्राजील कॉफी का अग्रणी उत्पादक है। इसके पश्चात कोलंबिया और भारत हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव बारह दिया गया है, जिसमें कॉफी की कृषि का दृश्य दिखाया गया है। रोचक तथ्य।
कॉफी के पौधे की खोज किसने की? कॉफी की खोज के विषय में विभिन्न कहानियां प्रचलित हैं। लगभग 850 ईस्वी में काल्दी नामक एक अरबवासी जो बकरी चराने वाला था, अपनी बकरियों की अनोखी उछलकूद और हरकतों को देखकर परेशान था। एक दिन उसने भी उस सदाहरित पौधे की फलियों को चखकर देखा, जिन्हें उसकी बकरियां प्रतिदिन खाया करती थीं। उसने आनंद के भाव का अनुभव करने के बाद अपनी खोज के विषय में संसार को बताया। पृष्ठ संख्या चौवालीस। चाय बागानों में उगाई जाने वाली एक पेय Fasal है। इसकी कोमल पत्तियों की वृद्धि के लिए ठंडी Jalvayu और वर्ष भर समवितरित उच्च Varsha की आवश्यकता होती है। इसके लिए सुअपवाहित दुमट Mrida और मंद ढाल की आवश्यकता होती है। पत्तियों को चुनने के लिए अधिक संख्या में श्रमिकों की आवश्यकता होती है। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव तेरह दिया गया है, जिसमें चाय की Ropan Krishi को दिखाया गया है। Krishi का विकास। Krishi विकास का संबंध बढ़ती जनसंख्या की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए Krishi के उत्पादन को बढ़ाने की दिशा में किए जाने वाले प्रयासों से है। यह कई तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है, जैसे बोए गए क्षेत्र में विस्तार करके, बोई जाने वाली फसलों की संख्या बढ़ाकर, सिंचाई सुविधाओं में सुधार करके, उर्वरकों और उच्च उपज देने वाले बीजों के प्रयोग द्वारा। Krishi का मशीनीकरण भी Krishi के विकास का एक अन्य पहलू है। Krishi के विकास का चरम लक्ष्य खाद्य सुरक्षा को बढ़ाना है। Krishi का विकास विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न गतियों से हुआ है। अधिक जनसंख्या वाले विकासशील देश अधिकतर गहन Krishi करते हैं, जहां छोटी जोतों पर सामान्यतः जीविकोपार्जन के लिए फसलें उगाई जाती हैं। बड़ी जोतें वाणिज्यिक Krishi के लिए अधिक उपयुक्त होती हैं, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में। क्या आप जानते हैं, खाद्य सुरक्षा तभी बनी रह सकती है जब सभी व्यक्तियों को क्रियाशील और स्वस्थ जीवन जीने के लिए आहार की आवश्यकता और प्राथमिकता के आधार पर हर समय पर्याप्त, सुरक्षित और पौष्टिक खाद्य पदार्थ की सुविधा उपलब्ध हो।
आओ हम दो फार्मों, एक भारत और दूसरे संयुक्त राज्य अमेरिका के वस्तुस्थिति अध्ययनों की सहायता से विकासशील और विकसित देशों की कृषि के विषय में जानें। भारत का एक फार्म। उत्तर प्रदेश के गाजीपुर ज़िले में आदिलाबाद एक छोटा सा गाँव है। मुन्नालाल इस गाँव का एक छोटा किसान है, जिसके पास लगभग डेढ़ हेक्टेयर का एक फार्म है। उसका आवास मुख्य गाँव में है। वह अधिक उपज देने वाले बीजों को बाज़ार से वर्षों के एकांतर पर खरीदता है। उसकी भूमि उर्वर है और वह वर्ष में कम से कम दो फ़सलें, सामान्यतः गेहूँ या चावल और दालें उगाता है। किसान अपने मित्रों और बुज़ुर्गों के साथ साथ सरकारी कृषि अधिकारियों से कृषि कार्यों के संबंध में सलाह लेता है। वह अपने खेत की Jutaai के लिए भाड़े पर ट्रैक्टर लेता है। यद्यपि उसके कुछ मित्र अभी भी बैलों से खेती को जोतने की परंपरागत विधि का प्रयोग करते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव चौदह दिया गया है, जिसमें खेत जोतते किसान दिखाई दे रहे हैं। समीप के खेत में एक नलकूप है, जिसे वह अपने खेत की सिंचाई के लिए भाड़े पर लेता है। पृष्ठ संख्या 45 मुन्नालाल के पास दो भैंस और कुछ मुर्गियाँ भी हैं। वह निकट के शहर में स्थित सहकारी भंडार में दूध बेचता है। वह वहाँ का एक सदस्य है। सहकारी समिति उसके जानवरों के लिए चारे के प्रकार, पशुधन के स्वास्थ्य के सुरक्षात्मक उपायों और कृत्रिम गर्भाधान के संबंध में भी सलाह देती है। कृषि के विविध कार्यों में परिवार के सभी सदस्य उसकी सहायता करते हैं। कभी-कभी वह बैंक या कृषि सहकारी समिति से बीजों की उच्च उपज वाली किस्मों और औजारों को खरीदने के लिए ऋण लेता है। वह अपने उत्पाद को निकट के शहर में स्थित मंडी में बेचता है। अधिकांश किसानों के पास Bhandaran सुविधाओं की कमी होती है, इसलिए वे बाज़ार के अनुकूल न होने पर भी अपने उत्पादों को बेचने के लिए विवश होते हैं। हाल के वर्षों में सरकार ने Bhandaran की सुविधाओं के विकास के लिए कुछ कदम उठाए हैं। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव पंद्रह दिया गया है, जिसमें भारत के खेत दिखाई दे रहे हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका का एक फार्म। संयुक्त राज्य अमेरिका में एक फार्म का औसत आकार भारतीय फार्म की तुलना में बहुत बड़ा होता है।
संयुक्त राज्य अमेरिका में एक प्रारूपिक फार्म का आकार 250 हेक्टेयर होता है। किसान सामान्यतः फार्म में रहता है। Makka, सोयाबीन, गेहूँ और चुकंदर यहाँ उगाई जाने वाली कुछ महत्वपूर्ण फ़सलें हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य पश्चिम में स्थित आयोवा राज्य के एक किसान जो होरन के पास 300 हेक्टेयर भूमि है। वह अपने खेत में Makka तब उगाता है जब वह आश्वस्त हो कि Mrida और जल Sansadhan इस Fasal की आवश्यकता को पूरा कर देंगे। Fasal को नुकसान पहुँचाने वाले पीड़कों पर नियंत्रण के लिए पर्याप्त उपाय किए जाते हैं। समय समय पर वह Mrida के नमूनों को Mrida परीक्षण प्रयोगशाला में जाँच के लिए भेजता है कि उसमें पर्याप्त पोषक हैं या नहीं। ये परिणाम जो होरन को वैज्ञानिक उर्वरक कार्यक्रम की योजना बनाने में मदद करते हैं। उसका कंप्यूटर उपग्रह से जुड़ा हुआ है, जो उसे उसके खेत की यथार्थ तस्वीर देता है। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव सोलह दिया गया है, जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका के एक फार्म का हवाई दृश्य दिखाया गया है। यह रासायनिक उर्वरकों और पीड़क नाशकों का आवश्यकता अनुसार प्रयोग करने में उसकी मदद करता है। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव सत्रह दिया गया है, जिसमें वहाँ का किसान पीड़क नाशकों का छिड़काव हवाई जहाज़ की सहायता से करता नज़र आ रहा है। वह ट्रैक्टरों, बीज बोने की मशीनों, समतलक, संयुक्त हार्वेस्टर और थ्रेशर का उपयोग कृषि संबंधी विविध संक्रियाओं में करता है। पृष्ठ संख्या छियालीस। अनाज स्वचालित अन्न भंडार में संचित किए जाते हैं अथवा बाज़ार अभिकरणों यानी कि मार्केट एजेंसियों में भेजे जाते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में किसान एक व्यवसायी की तरह काम करता है, न कि एक खेतीहर किसान की तरह। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव अठारह दिया गया है, जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका के फार्म में मशीनीकृत खेती करते हुए किसानों को दिखाया जा रहा है। अभ्यास। प्रश्न एक। आगे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला, कृषि क्या है? दूसरा, उन कारकों का नाम बताइए जो कृषि को प्रभावित कर रहे हैं। तीसरा, स्थानांतरी कृषि क्या है? इस कृषि की क्या हानियाँ हैं? चौथा, Ropan कृषि क्या है? पांचवा, सरकार किसानों को कृषि के विकास में किस प्रकार मदद करती है? प्रश्न दो, सही उत्तर को चिन्हित कीजिए। पहला, उद्यान कृषि का अर्थ है क, गेहूँ उगाना, ख, आदिम कृषि, ग, फलों व सब्जियों को उगाना। दूसरा, सुनहरा रेशा से अभिप्राय है, क, चाय, ख, Kapaas, ग, Patsan. तीसरा, कॉफी का प्रमुख उत्पादक है, क, ब्राजील, ख, भारत, ग, रूस। प्रश्न तीन, कारण बताइए। पहला, भारत में कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। दूसरा, विभिन्न फसलें विभिन्न प्रदेशों में उगाई जाती हैं। चौथा, अंतर स्पष्ट कीजिए। पहला, प्राथमिक क्रियाएं और तृतीयक क्रियाएं। दूसरा, निर्वाह कृषि और गहन कृषि। प्रश्न पांच, क्रियाकलाप। पहला, बाजार में उपलब्ध गेहूं, चावल, ज्वार, बाजरा, रागी, Makka, तिलहन और दलहन के बीजों को एकत्र कीजिए। उन्हें कक्षा में लाइए और पता लगाइए कि वे किस प्रकार की Mrida में उगते हैं। दूसरा, पत्रिकाओं, पुस्तकों, समाचार पत्रों और इंटरनेट से संग्रहित चित्रों के आधार पर संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के किसानों की जीवन शैली के मध्य अंतर पता कीजिए। पृष्ठ संख्या सैंतालीस। छठा, आओ खेलें। शब्द पहेली को दिए संकेतों की मदद से हल कीजिए। नोट, वर्ग पहेली के उत्तर अंग्रेजी के शब्दों में हैं। यहां पर वर्ग पहेलियां दी गई हैं। बाएं से दाएं। पहला, फसल जिसे सुअपवाहित उपजाऊ Mrida, मध्यम तापमान और तेज धूप की आवश्यकता होती है। पांच। दूसरा, बीजों की उच्च उपज वाली किस्मों, रासायनिक उर्वरकों और पीड़ानाशकों के उपयोग से उत्पादन बढ़ाना। पांच और दस। चौथा, इस फसल के प्रमुख उत्पादक संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, रूस, ऑस्ट्रेलिया हैं। पांच। दसवां, पारिवारिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए की जाने वाली कृषि का प्रकार। ग्यारह। तेरह, विक्रय हेतु पशुपालन। नौ। चौदह, अंगूर की कृषि। ग्यारह। ऊपर से नीचे। पहला, मोटे अनाज भी कहलाते हैं। सात। तीसरा, कृषि जिसमें कर्तन और दहन शामिल है। आठ। पांचवा, फसलों, फलों और सब्जियों को उगाना। ग्यारह।
छठा, जिसमें चाय, कॉफ़ी, गन्ना और रबड़ उगाए जाते हैं। ग्यारह। सातवां, विकास के लिए 210 पाला रहित दिनों की आवश्यकता होती है। छह। आठवां, फूलों का उगाना। बारह। नवां, सुनहरा रेशा भी कहलाता है। चार। ग्यारहवां, धान के नाम से भी जाना जाता है। चार। बारहवां, क्रिया जो प्राकृतिक संसाधनों के निष्कर्षण से संबंधित है। सात। इसी के साथ छह पाठों की इस पुस्तक का चौथा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग अमित कुमार, निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.